हर्म कर्म जीवन संसकार कैसा रहेगा आज आपका हाल क्या कहता है आपका राशी फल देखिए भारत आज के साथ आज का राशी फल मेश राशी बाहर घूमना फिरना पाटी और मौज मस्ती आपको अच्छे मूट में रखेंगे करीबी रिष्टदारों के घर जाना आज आपकी आर्थिक इस्तिती को बिगाड सकता है बच्चे जादा वक्त साथ बिताने की मांग करेंगे लेकिन उनका बरताव सहयोगी और समझदारी भरा होगा आपको अपनी रसिक कलपनाओं पर अधिक गौर करने की जरूरत नहीं है क्योंकि संभव है कि वे आज सच हो जाएं खाली समय में आज आप अपने मोबाइल पर कोई वेब सीरीज देख सकते हैं आज आप मैसूस करेंगे कि जीवन साथी के साथ की एहमियत कितनी है कोई फिल्म या नाटक देखकर आज आपका मन पहाड़ों में जाने का कर सकता है उपाई क्या है? अच्छी आर्थिक इस्तिधी के लिए पतनी का मान सम्मान वो आधर करें वरिश राशिफर आप मैसूस करेंगे कि आसपास के लोग बहुत जादा मांग करने वाले हैं लेकिन जितना आप कर सकते हैं उससे जादा करने का वादा ना करें और के वाईल दूसरों को खुश करने के लिए खुद को तनाव से ना ठकाएं आज आप काफी पैसे बना सकते हैं लेकिन इसे अपने हाथों से फिसल ने ना दे बच्चे जादा वक्त साथ बिताने की मांग करेंगे लेकिन उनका बताव सहयोगी और समझदारी भरा होगा अपने रोमांटिक हयालों को हर किसी को बताने से बचे जिन लोगों के घरवाले शिकायत करते हैं कि वो घरवालों को पर्याप्त समय नहीं देते हैं वो आज घरवालों को समय दीने के बारे में सोच सकते हैं लेकिन एन वक्त पर किसी काम के आने की वज़न से ऐसा नहीं हो पाएगा आपको और आपके जीवन साथी का वैवाहिक जीवन में कुछ निज़ता की जरूरत है आज घर पर शादी की बात चल सकती है लेकिन आपको ये बात पसंद नहीं आएगी उपाई क्या है? घर में लाल रंग के पोधे लगा कर उनकी देख भाल करने से स्वास्ते ठीक रहेगा मिथुन राशी अपने उचे आत्मविश्वास का आज सही इस्तेमाल करें भाग दोड भरे दिन के बावजूद आप फिर से उर्जा और ताजगी पाने में काम्याब रहेंगे प्रोपर्टी से जुड़े लेन देन पूरे होंगे और लाग पोचाएंगे आज के देन बिना कुछ खास किये आप आसानी से लोगों का ध्यान अपनी और आकरशित करने में काम्याब रहेंगे रोमान्स का मोसम है लेकिन अपने जज़बात काबू में रखे नहीं तो रिष्टे में खटास पैदा हो सकती है रात के समय आज आज आप घर के लोगों से दूर होकर अपने घर की चात्र या किसी पार्क में तहलना पसंद करेंगे आपके जीवन साथी की मांगे तनाव का कारण बन सकती है ये दिन हो सकता है बहुत ही बढ़िया दोस्तों या परीजनों के साथ बाहर जा कर फिल्म देखने की योजना भी बन सकती है उपाई क्या है प्रेमी या प्रेमी का से मिलने जाने से पहले मिश्री खाकर वपानी पी कर दिखलें इससे प्रेम संबंधों में बढ़ोत्री होगी करक राशी आपकी सकारात्मक सोच पुरिस्क्रेत होगी क्योंकि आप अपनी कोशिशों में काम्याब पास सकते हैं वे निवेश योजनाएं जो आपको आकरशित कर रही हैं उनके बारे में गहराई से जानने की कोशिश करें कोई भी कदम उठाने से पहले विशेशग्य की सला जरूर लें आपका कोई करीबी आज काफी अजीब मूड में होगा और उसे समझना लगभग असंभव साबित होगा बाहरी चीजों का अपकोई खास मायने आपकी लिए नहीं बचा है तोकि आप खुद को हमेशा प्यार की खुमारी में महसूस करते हैं आज आपके करीबी लोग आपके करीब आने की कुशिश करेंगे लेकिन अपने मन को शांत बनाए रखने के लिए आप एक कांत में समय भी ताना पसंद करेंगे जीवन साती से निकता आज आपको खुशी देगी जिंदेगी का स्वार तो स्वादिस्ट भोजन को करने में ही आता है ये बात आज आपके जुबान पर आ सकती है तोकि आपके घर में आज स्वादिस्ट भोजन बन सकता है उपाई क्या है? जो के आटे की गोलियां बना कर मचलियों को खिलाने से पारिवारिक जीवन अच्छा रहेगा सेंग राशी आशान और तनाव रहें आपकी मनो काम नाएं दुआओं के जरीये पूरी होंगी और सोभागे आपकी तरफ आएगा साथ ही पिछले दिन की मेहनत भी रंग लाएगी आपको बच्चों या खुद से कम अनुभवी लोगों के साथ देहरे से काम लेने की जरूरत है आपके प्रियर के साथ सेरसपाटे पर जाते समय जिन्दगी को पूरी शिद्दत से जियें अपने व्यक्तित्व और रंग रूप को पेहितर बनाने का कोशिश संतूष जनक साबित होगा व्यवाहिक सुक के द्रिष्टी कोन से आज आपको कुछ अनोखा उपहार मिल सकता है ओफिस में आज बहुत जादा काम होने की वज़न से आपको आँखों से जूड़ी परिश्यानी हो सकती है उपाई क्या है? आध्यात्मिक रूजान पैदा करने के लिए आज शरीर पर किसी भी तरह सोना या पीला धागा धारण करें खन्याराशी जिन्दगी का भरपूर लुफ्त उठाने के लिए अपनी महत्वकंशाओं को काबू में रखें योग का सहाराले जो आध्यात्मिक, मानसिक और शारीरिक तोर पर स्वस्थ रखकर दिल और दिमाग को बेहतर बनाता है बाकी दिनों के मुकाबले आज का दिन आर्थिक द्रिश्टी से अच्छा रहेगा और आपको पर्याप्त धन की प्राप्त होगी तनाव का दोर पर करार रहेगा लेकिन पारिवारिक सही अग मदद देगा प्यार का जजबा अनुभाव के परे है लेकिन आज आप प्यार की इसमद होशी में कुछ जलक पा सकेंगे आप खुद को समय देना चाहते हैं और आज तो आपको कासी खाली समय मिलने की सम्भावना है खाली समय में आज आप कोई खेल खेल सकते है या फिर जिम भी जा सकते हैं यूँ तो जीवन हमेश्या कुछ नया और चौकाने वाली चीज आपके सामने लाता है लेकिन आज आप अपने जीवन साथी का एक अनोका पहलू देखकर खुशी से जोंग जाएंगे रात को आज आप अपने किसी करीबी से कई देर तक फोन पर बात कर सकते हैं और अपने जीवन में चल रही बातों को बता सकते हैं उपाई क्या है? पारिवारिक जीवन की खुशियों हेतु दूद, मिश्री, सफेद गुलाब के पूश्बत किसी भी धार में तिथार पर चणाए। तुला राशी, ध्यान से सुकून मिलेगा, अपने अतिरिक तधन को सुरक्षित जगा पर रखिये, जो आने वाले वक्त में आप फिर से पासकें, समस्याओं को दिमाग से बाहर खदेर दें और घर वा दोस्तों के बीच अपनी स्थिती सुधारने के बारे में सोचें। कुछ लोगों के लिए जल्द ही शादी की शहनाई बच सकती है, जबकि दूसरे जिन्दगी में नए रोमांस का अनुभव करेंगे। आपके इस वैवहार से आपके घरवाले परिशान हो सकते हैं। उपाई क्या है? दुर्गा जी के मंदिर में प्रसाच चड़ा कर करीबों में बाना आपको सुकून भरा एहसास दे सकता है। उरिश्चिक राशी अगर आप वैवाहिक तोर पर लंबे समय से कुछ नाखुश हैं तो आज के दिन आप हालात बहतर होते हुए मैसूर्स कर सकते हैं। जीवन की उलजनों का हल आपको खोद ढूंडने की जरूरत है। क्योंकि लोग आपको बस सलाह दे सकते हैं और कुछ भी नहीं। उपाई क्या है। साधू अथवा गुरू को पीले या भगवे वस्त्र पाउंचू कर भेट करने से पारिवारिक जीवन अच्छा रहेगा। धन लाशी अपनी भावनाओ उपर खास तोर पर गुस्से पर काबू रखे। आपका धन आपके काम तभी आता है जब आप फिजूल खर्ची करने से खुद को रोकते हैं। आज ये बात आपको अच्छी तरह से समझ में आ सकती है। सामाजिक उत्सवों में सहभागिता का मोका है जो आपको प्रभावशाली व्यक्वियों के संपर मिलाएगा। आप जहां हैं वही रहेंगे। बावजुद इसके प्यार आपको एक नए और अनोखे लोक में ली जाएगा। इसके साथ ही आज आप रोमानी सफर पर भी जा सकते हैं। बिना किसी को अवगत कराए ही आज आपके घर में किसी दूर के रिष्टेदार पी एंट्री हो सकती हैं। जिसके कारण आपका समय खराब हो सकता है। अगर थोड़ी सी पोशिश की जाए तो जीवन साथी के साथ आज का दिन आपकी जिन्दगी के सबसे रोमानी दिनों मे से एक हो सकता है। अपनी बातों को एहमियत दिलाने के लिए आज आप मन गडंत बाते में हो सकते हैं। मेरी आपको सला रहेगी कि ऐसा करने से बचे। उपाई क्या है। दूद मिले जल से स्नान करने से सेहत अच्छी रहेगी। मकर राशी शमताओं को पहचाने क्योंकि आपके अंदर ताकत की नहीं बल्कि इच्छा शक्ती की कमी है। आर्थिक पक्ष के मजबूत होने की पूरी संभावना है। अगर आपने किसी शक्स को पैसा उधार दिया था तो आज आपको वो पैसा वाबस मिलने के उमिद है। परिवार के साथ सामाजी गतिवीदिया सभी को खुश रखेंगी। कई लोगों के लिए आज की रोमांटिक शाम खूपसूरत तोफे और फूलों से भरी रहेगी। समय का अच्छा इस्तिमाल करनी के लिए आज आप पार्क में खूमने का प्लैन बना सकते हैं। लेकिन व बिता सकते हैं। सुबह की ताजी धूप आपको नई उर्जा प्रदान करेगी। उपाई क्या है। हरे रंग के वस्त्र अधित पहने। इससे आपका स्वास्ते अच्छा रहेगा। खूमबराशी। आपका तल खरोवया दोस्तों के लिए परिशानी पैता कर सकता है। आज आपको अपने भाई या बेहन की मदद से धनलाब होने की संभावना है। आपकी निजी जिन्दगी के बारे में दोस्तों से आपको सला अच्छी मिलेगी। जिन्दगी की हकीकत का सामना करने के लिए आपको अपने प्रेय को कम से कम कुछ वक्त के लिए भूलना पड़ेगा। कोई आध्यात में गुरू या बड़ा आपकी सहायता कर सकता है। कोई जिश्टेदार अचानक आपके घर आ सकता है, जिसके चलते आपकी योजनाएं गड़ बड़ा सकती है। अपने घर से बाहर निकलते समय अपने जरूरी सामान को एक पार सरू देख ले। पाय क्या है? कुट्टे को रोटी घिलाने से स्वास्त अच्छा बना रहेगा मीन राशी कर कदम बढ़ाने की ज़रूरत है, जहां दिल की बजाए दिमाग का जादा इस्तिमाल करना चाहिए। ठीक कम्यूनिकेशन ना होने के चलते परिशाने खड़ी हो सकती है, लेकिन मिल बैठ कर बात करने से चीज़ें सुलजाएं जा सकती है। स्वास्ते को दुरूस्त करने के लिए आज किसी पार्ग या जिम में आप जा सकते हैं। उपाई क्या हैं? अपने प्रेमी प्रेमिका को सफेद गुलाब भीट में देने से प्रेम संबंध मजब दोंगे।